Hello friends, welcome to my channel Educational Mentor. So guys, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आपने अगर अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। तो गाइस, जो आज की वीडियो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए और स्किप बिल्कुल भी मत करिए। आपके जो भी इग्नू के फ्रेंड्स हैं, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप अपने इग्नू के फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनकी हेल्प हो सके। और अगर इग्नू के स्टूडेंट्स हमारी वीडियो को इस देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सारी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। तो गाइस, जैसा कि मैंने आपको हमारी प्रीवियस वीडियोस में इन्फॉर्म किया था कि मैं आपको असाइनमेंट के सॉल्यूशंस प्रोवाइड करूंगी, तो मैं यहाँ पे आपको बीसीए के सेकेंड सेमेस्टर के असाइनमेंट के सॉल्यूशंस प्रोवाइड करना स्टार्ट करने वाली हूँ। ये मैंने भी, ये भी मैंने आपको इन्फॉर्म किया था हमारी प्रीवियस वीडियोस में। सो गाइज, जिसको भी बीसीए के सेकेंड सेमेस्टर के असाइनमेंट के सॉल्यूशंस चाहिए तो हमारे चैनल को ज़रूर सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही आंसर्स अपलोड हो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए और आप अपना टाइमली असाइनमेंट कंप्लीट कर सके। और आपके जो भी बीसीए के फ्रेंड्स हैं उनके साथ ये वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन तक ये न्यूज़ पहुंच जाए। सो, आइए गाइज, हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं आपके साथ बीसीए का सेकंड सेमेस्टर का जो असाइनमेंट का क्वेश्चन पेपर है वो शेयर कर रही हूँ ताकि आप उसको चेक कर सके, वेरीफाई कर सके कि हाँ आपका यही क्वेश्चन पेपर है जिसका आपको यहाँ पे आंसर्स देखने को मिलने वाले हैं। इसलिए आप हमारे चैनल के साथ ज़रूर बने रहिए ताकि आपकी हेल्प हो सके और आप अपना असाइनमेंट टाइमली कंप्लीट कर सके। तो गाइज, मैं यहाँ पे आपको बस गो थ्रू करवा रही हूँ आपके जो क्वेश्चन पेपर है उसके साथ कि यहाँ पे आपको अकाउंटेंसी का असाइनमेंट दे रखा है जो आपका हंड्रेड मार्क्स का है, ठीक है, जिसमें आपके सिक्स क्वेश्चंस हैं हंड्रेड मार्क्स के। तो ये पूरा असाइनमेंट है। सबसे पहले मैं यहाँ पे अकाउंट्स का ही जो असाइनमेंट है उसका आंसर अपलोड करने वाली हूँ, तो आप उसको स्क्रीनशॉट लेके फिर then अपनी गैलरी में सेव करके और उससे आप अपना असाइनमेंट बना सकते हैं, ठीक है। आपको आपका असाइनमेंट कैसे बनाना है उसके लिए क्या टिप्स और ट्रिक्स यूज़ करनी है ताकि आप अपने असाइनमेंट में अच्छा स्कोर कर सके, वो भी मैं आपको अपकमिंग वीडियोस में बताऊंगी। इसलिए वीडियो को देखते रहिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो, और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। नेक्स्ट आपका यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड प्रोग्रामिंग, ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स का है जिसमें आपके सेवन क्वेश्चंस हैं एटी मार्क्स के और ट्वेंटी मार्क्स आपके वाइवा के लिए। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे क्वेश्चन पेपर दे रखा है। मैं आपको यहाँ पे जस्ट गो थ्रू करवा रही हूँ ताकि आप इसको वेरीफाई कर सकें, चेक कर ले अपने असाइनमेंट्स के साथ, असाइनमेंट के क्वेश्चन पेपर के साथ।
और फिर धीरे धीरे आपको यहाँ पे इसके आंसर्स अपलोड होते हुए दिखेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल से बने रहिए। फिर आपका नेक्स्ट है computer organisation and assembly language programming, ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स का है, जिसमें से आपके फोर क्वेश्चंस है एटी मार्क्स के और ट्वेंटी मार्क्स आपके वाइवा के लिए हैं। ठीक है, तो इस तरीके से इसका क्वेश्चन पेपर दे रखा है। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी लंबा जा रहा है, बट कोई नहीं, कर लेंगे हम इसको भी। तो आप इसको देखते रहिए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। सो नेक्स्ट आपका है कम्युनिकेशन स्किल्स, ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स का है, जिसमें आपके एट क्वेश्चंस हैं हंड्रेड मार्क्स के। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको दे रखा है ये असाइनमेंट, ये काफ़ी इजी रहेगा आपके लिए करना और इसके भी आंसर्स आपको यहाँ पे अपलोड होते हुए दिखेंगे, इसलिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए ताकि आप अपना असाइनमेंट टाइमली कंप्लीट कर सकें। तो गाइस, आपने अगर अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वरना आप इम्पोर्टेंट वीडियोस को मिस कर देंगे। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें। आप अपने असाइनमेंट को अच्छे से कंप्लीट करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए। और नेक्स्ट है आपका डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स का है, जिसमें से आपके एट क्वेश्चंस एटी मार्क्स के हैं और ट्वेंटी मार्क्स आपके वाइवा के लिए हैं। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे आपका क्वेश्चन पेपर दे रखा है। ठीक है, तो हम इसके भी आंसर्स आपको प्रोवाइड करवाएंगे। और गाइज, अगर आप किसी और भी सब्जेक्ट के असाइनमेंट्स चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम आपको उसके लिए भी ज़रूर हेल्प करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम आपको आपकी उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आपके जो भी डाउट्स हैं आप अपने कमेंट सेक्शन में हमें, मतलब हमारे कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। ठीक है, then आपका है सी लैंग्वेज प्रोग्रामिंग, ये आपका फिफ्टी मार्क्स का है, इसमें एक आपको एक ही क्वेश्चन दे रखा है फोर्टी मार्क्स का और टेन मार्क्स आपके वाइवा के लिए। तो इस तरीके से आपको सिर्फ एक ही क्वेश्चन दे रखा है। तो then आपका है असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामिंग लैब, ये आपका फिफ्टी मार्क्स का है, जिसमें से आपके दो क्वेश्चन दे रखे हैं फोर्टी मार्क्स का और टेन मार्क्स आपके वाइवा के लिए हैं। तो गाइज ये आपका पूरा एक क्वेश्चन पेपर था। ठीक है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो इस क्वेश्चन पेपर के आंसर्स हम आपको प्रोवाइड करेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर आपको किसी और सब्जेक्ट के भी असाइनमेंट के आंसर्स चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, हम आपको प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे, पूरी हेल्प करेंगे आपकी। और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए इस वीडियो को, लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके और आप अपना असाइनमेंट जल्दी से जल्दी अच्छे से कंप्लीट कर सके और अच्छे मार्क्स स्कोर कर सके।
ठीक है, so thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। क्वेश्चन पेपर यहाँ पे इसलिए मैंने बनाया, क्वेश्चन पेपर के ऊपर वीडियो इसलिए बनाई है ताकि आप इसको वेरीफाई कर सकें। देन आपको अपकमिंग वीडियोस में इसके सॉल्यूशंस भी मिलने वाले हैं, इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सॉल्यूशंस के साथ।